नमस्कार दोस्तों, आपके पास स्मार्टफोन है तो आपको भी स्मार्ट बनना है। इसी उद्देश्य से मैं लेकर आया हूं आपके लिए एक और बेहतर वीडियो, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप अपने स्मार्टफोन से स्मार्ट वर्क कर सकते हैं। आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप PDF फाइल को किस तरीके से एडिट कर सकते हैं। जी हाँ, सही सुना आपने, PDF फाइल को एडिट करना। किसी भी PDF फाइल में आप इमेजेस ऐड कर सकते हैं, टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं, आप चाहें तो उसके मैटर को भी अपनी फाइल में प्रयोग कर सकते हैं। ये सब मैं आज आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में। सबसे पहले आपसे कहना चाहूँगा कि यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, इससे हमें बहुत एनर्जी मिलती है, मन प्रेरित होता है कि कुछ बेहतर किया जाए। तो आइए आज के वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं। सबसे पहले बताना चाहूँगा कि अधिकतर लोगों के द्वारा जो PDF रीडर प्रयोग किया जाता है वह एडोब PDF रीडर है। इसके द्वारा भी एडिटिंग कर सकते हैं और की जाती है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं एक और आसान PDF एडिटर के बारे में आपको बताना चाहता हूं, जिसके द्वारा कार्य करना बहुत ही आसान है। तो आप सबसे पहले अपने प्ले स्टोर में जाइए, वहां पर आपको टाइप करना है PDF एलिमेंट। जो एडिटर है उसका नाम है PDF एलिमेंट। तो आसानी के साथ आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। देखिए ये इंस्टॉल हो चुका है। इंस्टॉल होने के पश्चात आप इसे ओपन कीजिए। ओपन करने पर आपसे यहाँ पर एग्रीमेंट के बारे में पूछा जाएगा, तो आप जो टर्म एंड कंडीशन है उन्हें एग्री कर दीजिए। एग्री करने के पश्चात आपको यहाँ पर एक अकाउंट जनरेट करना पड़ेगा, साइन अप करना पड़ेगा। तो इसके लिए यहाँ पर आपको पासवर्ड क्रिएट करना है और साइन अप करना है। तो देखिए इसके द्वारा आप क्या-क्या कर सकते हैं, स्टार्टिंग में उसकी भी जानकारी दी गई है। तो हम आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले यहाँ पर साइन अप कर लेते हैं। मैंने ऑलरेडी साइन अप किया हुआ है, तो यहाँ पर मैं कॉन्फ़िगरेशन में आगे बढ़ चुका हूँ। तो सबसे पहले जैसे ही आप इस ऐप को ओपन करते हैं, सबसे पहले आपको इसका पाथ डिसाइड करना होता है। पाथ का अर्थ ये हुआ कि यहाँ पर आप फाइल कहाँ कहाँ से ले सकते हैं। तो सबसे पहले आप जिस भी फोल्डर से फाइल लेना चाहते हैं उस फाइल फोल्डर को आप सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद यूज़ दिस फोल्डर को आप क्लिक कीजिए और जो जो फोल्डर आप सेलेक्ट करेंगे वही फोल्डर आपके PDF एलिमेंट में सेलेक्ट हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने दो फोल्डर सेलेक्ट किए हैं, एक डॉक्यूमेंट का किया है और दूसरा डाउनलोड का किया हुआ है। आपको किस तरीके से फोल्डर सेलेक्ट करना है, इसके लिए जैसे ही आप ऐप ओपन करेंगे आपको थ्री पैरेलल लाइन यहाँ पर दिखेगी, इन पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर आपको लोकल पर क्लिक करना है। इसके पश्चात स्टार्टिंग में पाथ एक ऑप्शन आपको दिखेगा, इसमें ऑथराइज्ड पाथ पर आप क्लिक कीजिए। इसके पश्चात आप यहाँ पर प्लस साइन पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के पश्चात आप अपने मोबाइल से जो भी फोल्डर सेलेक्ट करेंगे, जैसे यहाँ पर मैं व्हाट्सएप वाला फोल्डर यहाँ पर सेलेक्ट कर रहा हूँ तो उस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के पश्चात यूज़ दिस फोल्डर को आप अलाउ कर दीजिए, तो ये आपके ऐप में आ चुका है। यानी कि इस तरीके से आप कोई भी फोल्डर यहाँ पर अलाउ करवा सकते हैं। तो ये तरीका स्टार्टिंग में आपको करना है सभी फोल्डर्स के लिए या फाइल लोकेशन के लिए। इसके पश्चात अब आपको किस तरीके से PDF को एडिट करना है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि आप PDF फाइल्स को किस तरीके से मर्ज कर सकते हैं। सबसे पहले मेरे व्हाट्सएप वाले फाइल फोल्डर में मुझे यहाँ पर दो फाइल मिली हैं। एक फ़ाइल क्लास इलेवन से रिलेटेड है, जिसमें जो फिजिक्स का रिलेटेड सिलेबस है उसको दिया गया है, और दूसरी फाइल है जिसमें क्लास ट्वेल्थ का फिजिक्स का रिलेटेड सिलेबस दिया गया है। मैं चाहता हूं कि ये दोनों रिलेटेड सिलेबस एक ही फाइल में मुझे प्राप्त हों। तो इसके लिए सबसे पहले मुझे जो ऐप है उसमें जो पैरेलल थ्री लाइन्स हैं इन पर क्लिक करना पड़ेगा। इसके पश्चात मर्ज डॉक्यूमेंट्स का ऑप्शन आपको इसमें मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक कीजिए। फिर आपको यहाँ पर पाथ को चूज करना है, तो यहाँ पर मैं व्हाट्सएप वाला पाथ ले रहा हूँ। इसके पश्चात जहाँ पर भी मेरी वो फाइल्स हैं उस लोकेशन तक मुझे पहुँचना पड़ेगा। जब उस लोकेशन पर मैं जाता हूँ तो सबसे पहले मुझे जो पहली फाइल रखनी है उस पर क्लिक करना है। इसके पश्चात प्लस साइन पर क्लिक करना है। इसी तरीके से दूसरी फाइल को सिलेक्ट करना है और इसके पश्चात आप देख सकते हैं कि जो ऐप है उसके सबसे नीचे आपको यहाँ पर टू बॉक्सेस दिख रहे हैं, पैरेलल बॉक्सेस दिख रहे हैं ब्लू कलर के। इन पे आप क्लिक कीजिए और फाइल आपकी यहाँ पर मर्ज हो जाएगी। तो प्रोसेस आप देख सकते हैं कि किस तरीके से हो रही है। इसके पश्चात आपको इस फाइल को सेव करना है, तो जिस भी लोकेशन पर आप सेव करना चाहते हैं इस फाइल को सेव कर दीजिए और इसके पश्चात आप इस फाइल को आसानी के साथ देख सकते हैं कि ये दोनों फाइल्स जो हैं मर्ज हो गई। तो PDF एडिटर का जो पहला प्रयोग था वो मैंने आपको बता दिया है कि किस तरीके से आप दो या दो से अधिक फाइल्स को मर्ज करके एक PDF फाइल बना सकते हैं। अब आप देख सकते हैं जब आपकी फ़ाइल ओपन है तो उसके बॉटम में आपको बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे होंगे। इसमें से पहला जो ऑप्शन है टी कैपिटल लेटर का है, इस पर मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर आपको हाईलाइट का ऑप्शन, अंडरलाइन का ऑप्शन, सेंटर लाइन का ऑप्शन और जिग जैक अंडरलाइन का ऑप्शन और साथ में एक स्क्वायर बॉक्स टाइप का मिलता है जिसमें आप कुछ मैटर को हाईलाइट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप जो कैपिटल टी है इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के पश्चात जितने भी एरिया को आप सिलेक्ट करेंगे उसमें इसका जो कलर है वो चेंज हो जाएगा, यानी कि ये मैटर आपका हाईलाइट हो जाएगा। साथ ही उस बॉक्स पे आप क्लिक कीजिए, वहाँ पर आपको बहुत सारे कलर ऑप्शन और डिलीट का ऑप्शन दिखेगा। तो कलर ऑप्शन के साथ आप क्लिक करके कलर को चेंज भी कर सकते हैं। इसी तरीके से आप अंडरलाइन वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए, फिर जो एरिया आपको सेलेक्ट करना है सेलेक्ट कीजिए और जैसे आप छोड़ेंगे वो एरिया अंडरलाइन हो जाएगा। और इसी तरीके से जो बाद वाले ऑप्शन हैं उनको भी आप ट्राई कर सकते हैं। साथ ही जिस पोर्शन को आपने अभी सेलेक्ट किया है उस पर आप एक क्लिक करेंगे तो उतना एरिया आपका एक बॉक्स के अंदर आ जाएगा और वहाँ पर आपको कलर और डिलीट का ऑप्शन साथ-साथ मिलेगा, तो आप चाहें तो उसका कलर भी चेंज कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपने एक और फंक्शन सीख लिया है जिसमें आप PDF के अंदर किसी भी मैटर को हाईलाइट कर सकते हैं, अंडरलाइन कर सकते हैं और एक एरिया को आप कलर्ड कर सकते हैं। टी के पश्चात बॉटम में आपको तीसरा ऑप्शन मिलता है एक पेन का। पेन पर आप क्लिक कीजिए। क्लिक करने के पश्चात इस तरीके से आपके पास एक बॉक्स खुल जाता है जिसमें आप जो पेन है उसकी थिकनेस को कम और ज़्यादा कर सकते हैं। जितनी भी थिकनेस आपको चाहिए, राइट की साइड आप स्लाइड कीजिए तो थिकनेस बढ़ जाएगी, लेफ्ट की साइड आप स्लाइड करेंगे तो कम हो जाएगी। और पेन के द्वारा आप कोई भी कलर का यहाँ पर लिख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने टेन लिखा है, ट्वेंटी लिखा है और कुछ निशान लगा दिए हैं। तो इस तरीके से आप पेन का प्रयोग कर सकते हैं। साथ ही आप वहाँ पर थोड़ा सा और क्लिक करके एक एरो, डाउन एरो आपको दिख रहा है, वहाँ पर क्लिक करके आप कलर भी इसका चेंज कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर अनडू करके आप जो मैटर आपने अभी तक सेलेक्ट किया है या लिखा है उसे आप कैंसिल कर सकते हैं। साथ ही जो आपने लिखा है उस पर क्लिक करने के बाद एक बॉक्स लगेगा और वहाँ पर कलर, कॉपी और डिलीट का ऑप्शन आपको मिलता है। तो जो भी एक्शन आपको करना है, कलर करना है तो कलर कीजिए, डिलीट करना है तो डिलीट कीजिए और कॉपी करना है तो कॉपी भी आप कर सकते हैं।
इसके पश्चात पेन के बगल पे जो दूसरा ऑप्शन है वो है कि आप यहाँ पर इस डॉक्यूमेंट में अपने सिग्नेचर करना चाहते हैं तो वह किस तरीके से कर सकते हैं। आपको यहाँ पर इस बॉक्स पर क्लिक करना है। क्लिक करने के पश्चात बॉक्स खुल जाएगा। इसके पश्चात आपको यहाँ पर कलर ऑप्शन चेंज करना है, पेंट यहाँ पर दिया गया है। इसके बाद आप जो भी लिखना चाहते हैं उसमें आप अपने साइन या कुछ और लिखना चाहते हैं वह कर दीजिए। इसके पश्चात डेट डालनी है, डेट डाल दीजिए और यहाँ से आप बैक आ जाइए। इसके पश्चात आप देख सकते हैं नीचे बॉटम में आपको आपके सिग्नेचर दिख रहे हैं। इन सिग्नेचर पे आप क्लिक कीजिए और जिस भी स्थान पर आप दोबारा क्लिक करेंगे वहाँ पर आपके सिग्नेचर हो जाएंगे। तो आसानी के साथ आप किसी भी PDF फाइल में अपने ई सिग्नेचर कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट ई सिग्नेचर की ही होती है, तो ये ऑप्शन भी यहाँ पर आपको फाइल एलिमेंट में आसानी के साथ मिल जाता है। इसके पश्चात नेक्स्ट ऑप्शन है, यहाँ पर एक सर्कल और बॉक्स आपको दिख रहा है, उस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के पश्चात आप अपनी जो PDF फाइल है उसमें डिफरेंट टाइप की शेप्स को ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर बॉक्स का ऑप्शन है, सर्कल का ऑप्शन है, नॉर्मल लाइन है, एरो लाइन है। आपको जो भी कलर चाहिए उसके लिए शेप्स पर कुछ देर के लिए प्रेस करके रखिए, कलर ऑप्शन खुल जाता है। आप अलग-अलग कलर डिसाइड करके यहाँ पर उन शेप को एग्जीक्यूट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ध्यान ये रखना है कि हर एक एक्टिविटी के बाद आपको यहाँ पर जो सही का साइन है उस पर क्लिक करना है और उसके पश्चात जो भी शेप्स आपको चाहिए उस शेप पर क्लिक करके जिस प्लेस पे आपको काम करना है उस पर आप सिंपली अपने टच को जो है प्रेस कीजिए या टच से लाइन खींचनी है तो लाइन को आप ड्रॉ कीजिए। तो इस तरीके से आप जो आपका PDF फाइल है उसमें डिफरेंट टाइप की शेप्स को भी ऐड कर सकते हैं। बैक आने के लिए आप या तो अंडू कीजिए या जो भी आपके पास ड्रॉ किया हुआ है उस पर आप क्लिक कीजिए, वहाँ पर एक बॉक्स आ जाता है, वहाँ पर आपको कलर ऑप्शन, कॉपी ऑप्शन और डिलीट का ऑप्शन मिलता है, तो वो आप एग्जीक्यूट कर सकते हैं आसानी के साथ। तो इस तरीके से PDF फाइल में हम एक और वर्क कर सकते हैं, वो है किसी भी शेप्स को यहाँ पर ऐड करना। इसके पश्चात बॉटम में आपको स्टैम्प एक साइन दिखेगा, उस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के पश्चात आपको यहाँ पर इसके अंतर्गत बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जिसमें approved, not approved, draft, final, cross या सही का निशान मिल जाता है, रिसीव्ड, फॉरवर्ड या रिव्यूड, इस तरीके का ऑप्शन है। ये भी यदि आप अपने PDF में एग्जीक्यूट करना चाहते हैं तो आप जिस भी ऑप्शन को एग्जीक्यूट करना चाहते हैं उस पर क्लिक कीजिए, फिर सही के निशान पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है और जिस भी प्लेस पे उसको आप ऐड करना चाहते हैं वहाँ पर ऐड कीजिए। यदि आपको छोटा बड़ा करना है तो उस पर एक और क्लिक कीजिए, उसके बाहर से एक बॉक्स आ जाता है, उस बॉक्स को आप ड्रैग करके छोटा और बड़ा कर सकते हैं। तो इस तरीके से एक और फंक्शन आप अपने PDF फाइल में अप्लाई कर सकते हैं। तो अब चलते हैं सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ऑप्शन की तरफ। बॉटम में आपको एक पेज का यहाँ पर फिगर दिखता है जिसमें टेक्स्ट टाइप कुछ लिखा हुआ है। उस पर क्लिक करने के पश्चात जो आपका PDF का पेज है वो पूरा का पूरा कुछ ब्लॉक्स में बढ़ जाता है, यानी कि डिफरेंट टाइप के बॉक्सेस में बढ़ चुका है। जिस भी बॉक्स पे आप क्लिक करेंगे उसके मैटर को आप डिलीट कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं, उसमें आप कुछ ऐड कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो थ्योरी लिखा हुआ था उसे मैंने कैंसिल किया और यहाँ पर मैंने प्रैक्टिकल लिख लिया है। इसके साथ ही जो ये अलग-अलग बॉक्स हैं उन पर आप क्लिक करके जो भी मैटर आप वहाँ पर ऐड करना चाहते हैं वो ऐड कर सकते हैं, या कुछ मैटर को आप डिलीट करना चाहते हैं तो उसे आप कैंसिल भी कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर आप कलर चेंज कर सकते हैं। जिस भी बॉक्स में आपको कलर चेंज करना है या उसके फ़ॉन्ट के साइज को आपको चेंज करना है उस पर आप क्लिक कीजिए। क्लिक करने के पश्चात आपके पास ऑप्शन आ जाएंगे। उन ऑप्शन में आप फ़ॉन्ट साइज चेंज कीजिए, साथ में आप बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन या कलर्ड भी आप यहाँ पर टेक्स्ट को कर सकते हैं। तो यहाँ पर एडिट का जो ऑप्शन है उसके द्वारा आप इस पूरे PDF फाइल में अपनी तरफ से नया टेक्स्ट और कुछ चेंजेस कर सकते हैं। साथ ही पूरी जो फाइल है उसको आप कॉपी कर सकते हैं और कॉपी करने के बाद आप नए प्लेस पे इसी फॉर्मेट में इसको आप रख भी सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि किस तरीके से हम डिफरेंट टाइप के जो फंक्शन हैं उनको PDF में अप्लाई कर सकते हैं। तो अभी तक हमने PDF एलिमेंट के द्वारा जो PDF है उसमें किस तरीके से डिफरेंट टाइप की एक्टिविटी हम कर सकते हैं वो सब सीखा। अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि एडोब रीडर के द्वारा भी आप किस तरीके से यहाँ पर एडिटिंग का वर्क कर सकते हैं, वो भी आसानी के साथ। तो आइए अब चलते हैं PDF रीडर की तरफ। इसके लिए सबसे पहले किसी भी PDF फाइल को आप एडोब रीडर के द्वारा ओपन कीजिए। यहाँ पर जैसे ही आप ओपन करते हैं, ओपन करने के पश्चात यहाँ पर ब्लू कलर में आपको एक पेन का ऑप्शन दिखता है, उस पर आप क्लिक कीजिए। क्लिक करने के पश्चात जो भी आपकी PDF फाइल है उसमें आप एडिटिंग का वर्क कर सकते हैं। तो इसमें आपके पास कुछ फंक्शन हैं जो फ्री PDF रीडर में आपको मिल जाते हैं और कुछ फंक्शन हैं जो कि आपको फ्री वर्जन में नहीं मिलते हैं। जैसे जो पूरी फाइल है उसको एडिटिंग का ऑप्शन आपको फ्री वर्जन में नहीं मिलता है।
इसीलिए स्टार्टिंग में मैंने आपको PDF एलिमेंट के बारे में बताया। तो सबसे पहले जो फाइल आपने ओपन की है उसके जिस प्लेस पे आप मैटर रखना चाहते हैं वहाँ पर लॉन्ग प्रेस कीजिए। यहाँ पर नोट और टेक्स्ट का ऑप्शन आपको मिलेगा, तो आप टेक्स्ट पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के पश्चात एक बॉक्स यहाँ पर मिल जाता है। इस बॉक्स में जो भी मैटर आप लिखना चाहते हैं हिंदी या इंग्लिश में वह लिख लीजिए। लिखने के पश्चात आप बॉक्स के साइज को चेंज कर सकते हैं, बॉक्स को किसी और प्लेस पर भी रख सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर जो टेक्स्ट लिखा हुआ है उसे आप रीअरेंज कर सकते हैं। तो जो टेक्स्ट लिखने का वर्क है वह इस तरीके से पूरा हो जाता है। उस टेक्स्ट पर यदि आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आ जाता है कलर का या उसके साइज़ को छोटा बड़ा करने का। तो यहाँ पर आप फ़ॉन्ट साइज़ बड़ा कर सकते हैं, आप यहाँ पर उसका कलर भी चेंज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं बॉटम में जैसे ही मैं बॉक्स पर क्लिक कर रहा हूँ मेरे पास कलर ऑप्शन है और साथ ही यहाँ पर स्मॉल ए और ए लिखा है, तो इसके द्वारा मैं उसे छोटा और बड़ा भी कर सकता हूँ। साथ ही डिलीट का ऑप्शन है, यदि मुझे डिलीट करना है तो मैं डिलीट भी कर सकता हूँ। तो इस तरीके से एडोब रीडर के द्वारा आप किसी प्लेस पर टेक्स्ट लिख सकते हैं। दूसरा जो वर्क है इसमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट वो है सिग्नेचर का, कि किस तरीके से सिग्नेचर किए जाते हैं किसी भी PDF फाइल में, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। साथ ही मैं यहाँ पर शॉर्ट में आपको बताना चाहता हूँ कि जिस तरीके से वहाँ पर हमने किसी टेक्स्ट को अंडरलाइन किया था या उसे हाईलाइट किया था, इसी तरीके से आप यहाँ पर भी टेक्स्ट को अंडरलाइन कर सकते हैं, हाईलाइट कर सकते हैं और इसमें मैसेज भी आप लिखकर रख सकते हैं। यहाँ पर मैसेज बॉक्स बना हुआ है, जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के पश्चात यहाँ पर एक बॉक्स खुल जाएगा जो कि आपके PDF फाइल के किसी प्लेस पे होगा। उसका प्लेस आप कहीं पर भी चेंज कर सकते हैं और वहाँ पर आप कुछ लिखना चाहते हैं तो आप लिख कर रख सकते हैं। कभी भी हम इस बॉक्स को क्लिक करेंगे तो वो मैसेज हमें यहाँ पर दिख जाएगा। तो इस तरीके से आप सारे ही फंक्शन यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अब जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट फंक्शन है कि आपको किसी PDF फाइल में अपने सिग्नेचर करने हैं तो वो किस तरीके से किए जाते हैं उसे प्रैक्टिकली यहाँ पर जान लेते हैं। तो सबसे पहले आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर फिल एंड सिग्नेचर का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात लास्ट में एक पेन का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के पश्चात यहाँ पर अलग से बॉक्स खुल के आ जाता है जिसमें कि आपको सिग्नेचर का जो नमूना है उसको तैयार करना है। तो यहाँ पर आप जो भी सिग्नेचर करना चाहते हैं वह सिग्नेचर कर लीजिए। सिग्नेचर करने के पश्चात आप इसे बैक कर लीजिए। बैक करने के बाद आप जिस प्लेस पे भी सिग्नेचर रखना चाहते हैं उस प्लेस पर क्लिक कीजिए तो आपके सिग्नेचर उस प्लेस पर चले जाएंगे। उसके पश्चात आप उन सिग्नेचर को बड़ा छोटा या उसको रिसाइज करना चाहें या उसका प्लेस चेंज करना चाहें, कलर चेंज करना चाहें, तमाम चीज़ें आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो इस तरीके से एडोब रीडर के द्वारा भी आप फाइल में एडिटिंग का वर्क कर सकते हैं, वो भी आसानी के साथ।
तो उम्मीद करता हूँ कि आज का जो वीडियो होगा वह ज़रूर आपको फ़ायदा पहुँचाएगा। यदि आपको लगता है कि ये सारे वीडियोज़ आपको कुछ ना कुछ लाभ दे रहे हैं तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।